तो अगला कॉन्सेप्ट हम लोग देखते हैं इंटरसेप्ट ऑफ लाइंस। ठीक है, समझते हैं पहले ये कहता क्या है कि ये ना Cartesian coordinate system, it is the distance from origin to the point at which the line cuts a given axis. ठीक है, इट मे बी पॉजिटिव और नेगेटिव। इसको समझते हैं डायग्राम से। जैसे मान लीजिए ये हमारे पास अपना x, करस्पॉन्डिंग x और y एक्सिस है। ठीक है, एक लाइन हमने ड्रॉ किया कुछ इस तरीके से। ठीक है, तो इंटरसेप्ट का मतलब क्या होता है कि लाइन एक्सिस, मान लीजिए x एक्सिस को इसने a पे कट किया, तो ओरिजिन से ये a का जो डिस्टेंस होगा इसको हम लोग कहेंगे x इंटरसेप्ट। ठीक है, सिमिलरली ओरिजिन से अगर ये पॉइंट B है, ठीक है, जो इस पॉइंट B का डिस्टेंस होगा इसको हम लोग कहेंगे y इंटरसेप्ट। ठीक है, ये क्या हो जाएगा, y इंटरसेप्ट। यानी कहने का मतलब यहाँ पे OA is our x intercept and OB is our y intercept. ठीक है, अब यहाँ पे एक बात हमें ध्यान देनी है कि ये डिस्टेंस तो ज़रूर मेजर कर रहे हैं हम, लेकिन ये क्या है, डायरेक्टेड डिस्टेंस है। डायरेक्टेड डिस्टेंस कहने का मतलब कि अगर आप डिस्टेंस ओरिजिन से राइट में जाके मेजर कर रहे हो तो पॉजिटिव होगा, अगर ओरिजिन से अप में जाके मेजर कर रहे हो तो पॉजिटिव होगा। अगर ये डिस्टेंस आपने ओरिजिन के लेफ्ट में जाके मेजर किया होता तो ये डिस्टेंस नेगेटिव होता, और अगर डाउन में जाके मेजर किया होता तो भी ये डिस्टेंस नेगेटिव होता। तो यहाँ पे खास बात आपको ये ध्यान में रखनी है कि ऑल्दो ये डिस्टेंसेस हैं लेकिन डायरेक्टेड डिस्टेंसेस हैं, यानी कहने का मतलब एक्स इंटरसेप्ट की वैल्यू पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है। अगर एक्स इंटरसेप्ट पॉजिटिव है यानी लाइन ने एक्स एक्सिस को पॉजिटिव, पॉजिटिव एक्स एक्सिस को कट किया होगा, और अगर एक्स इंटरसेप्ट नेगेटिव है तो लाइन ने नेगेटिव एक्स एक्सिस को कट किया होगा। ठीक है, सिमिलरली वाई इंटरसेप्ट पॉजिटिव है तो लाइन ने पॉजिटिव वाई एक्सिस को कट किया होगा, और अगर वाई इंटरसेप्ट नेगेटिव है तो लाइन ने नेगेटिव वाई एक्सिस को कट किया होगा। ठीक है, कुछ खास बात यहाँ पे देखते हैं कि if a line has equal intercepts then m is equal to minus one. ठीक है, जैसे इसी डायग्राम में हम समझते हैं इसको कि अगर मान लीजिए ये एक्स इंटरसेप्ट भी हमारा ए है और वाई इंटरसेप्ट भी हमारा ए है, तो इस लाइन का स्लोप कितना होगा, यानी ये एंगल कितना होगा। सबसे पहले तो ये इंक्लिनेशन निकाल लेते हैं, फिर उसका टैन ले लेंगे तो हमें अपना स्लोप मिल जाएगा। तो सिंस ये दोनों साइड लेंथ्स इक्वल हैं तो ये एंगल हमारा 45 डिग्री हो जाएगा, यानी ये एंगल हमारे पास 35 डिग्री हो गया, 135 डिग्री सॉरी। और tan ऑफ 135 डिग्री की वैल्यू हम जानते हैं कितनी होती है, माइनस वन। तो इसलिए लाइन विथ इक्वल इंटरसेप्ट अगर हमें दिया हुआ है तो उसका स्लोप क्या हो जाएगा, माइनस वन। अब ये इंटरसेप्ट पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताऊं कि जैसे मान लीजिए अगर दोनों इंटरसेप्ट पॉजिटिव हैं, वो वाला केस तो हमने देख लिया। अब हम वो वाला केस देखते हैं जहां दोनों इंटरसेप्ट नेगेटिव हैं। तो इस केस में हमारे पास इस तरीके का कुछ सिनेरियो होगा, ठीक है। यहाँ ये डिस्टेंस भी ए, ये डिस्टेंस भी ए, तो अगेन आप देखोगे तो ये एंगल आपका 45 डिग्री हो जाएगा, और अगर ये एंगल 45 डिग्री हो गया तो ये एंगल वापस से कितना मिलेगा आपको, 135 डिग्री। और tan ऑफ 135 डिग्री की वैल्यू माइनस वन। तो ये बात हम याद रखेंगे कि कभी भी हमें ऐसा कुछ दिया हुआ है कि line with an with equal intercept, तो हमें ये बात याद रहेगी कि हमारे पास उस लाइन का स्लोप कितना होगा, माइनस वन हो जाएगा। लेकिन अगर ये बात कही जाती है कि if a line is equally inclined with coordinate axis, equally inclined with coordinate axis अगर हमें दिया हुआ है, या फिर हमें ऐसा लिखा हुआ है कि line cuts off equal non zero distances from origin, तो उस केस में हमारे स्लोप की वैल्यू या तो वन या फिर माइनस वन होगी। मैं आपको डायग्राम में शो कर देता हूँ, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये हमारा वाई एक्सिस, ये हमारा एक्स एक्सिस है। अब अगर हमसे बोला गया कि line is equally inclined to axis, तो इक्वली इंक्लाइंड होने के करस्पॉन्डिंग हमारे पास क्या होगा, या तो वो इस तरीके से इक्वली इंक्लाइंड हो सकता है, ठीक है, जहां एक्स एक्सिस से भी वो एंगल थीटा बनाए और वाई एक्सिस से भी एंगल थीटा बनाए। तो इस केस में क्लियरली आप देखिए थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 45 डिग्री, यानी स्लोप इज इक्वल टू 1 हो जाएगा। या फिर दूसरा सिनेरियो इस तरीके से भी हो सकता था, ठीक है, जहां एक्स एक्सिस से भी वो एंगल अल्फा बनाए और वाई एक्सिस से भी वो एंगल अल्फा बनाए। तो इस केस में भी आप देखिए अल्फा की वैल्यू 45 डिग्री हो जाएगी, और अगर अल्फा 45 डिग्री हो गया तो स्लोप निकालने के लिए हमें ये वाला एंगल निकालना पड़ेगा। तो ये वाला एंगल तो ओवरऑल 135 डिग्री है, तो स्लोप कितना हो गया, माइनस वन हो गया। तो यानी इक्वली इंक्लाइंड टू एक्सिस की अगर बात की जाती है तो हमारे पास स्लोप वन भी हो सकता है और माइनस वन भी हो सकता है।
दूसरी बात यहाँ पे कही जा रही है कि line which cuts equal distances from origin. अब यहाँ पे इंटरसेप्ट की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे इक्वल डिस्टेंसेस की बात हो रही है। तो अगर इक्वल डिस्टेंसेस की बात हो रही है तो ये वाला सिनेरियो भी अपना एक्सेप्टेबल है, क्योंकि यहाँ पे एक्स एक्सिस को ए डिस्टेंस पे, वाई एक्सिस को ए डिस्टेंस पे कट किया है, तो इस केस में हमारा स्लोप क्या हो जाएगा, माइनस वन। या फिर ये वाला सिनेरियो भी अपना सही है, यानी इस केस में x intercept a, y intercept although minus a है, लेकिन डिस्टेंस तो ओरिजिन से इसका स्टिल <clears throat> ए है, तो इस केस में आपके पास स्लोप की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन। ठीक है, तो अगर आपसे कहा जाता है कि line is equally inclined with coordinate axis या फिर line cuts off equal non zero distances from origin, तो स्लोप की हमारी वैल्यू कितनी होती है, प्लस माइनस वन। ठीक है, तो आइए स्टूडेंट्स अब हम बात करते हैं equation of a straight line की। अब equation of a straight line क्या कहता है, जैसे हमने पहले भी ये बात करी हुई है कि straight line is nothing but locus of a point, और लोकस अगर हमारे पास है तो उसका इक्वेशन निकालने का तरीका हमने पहले भी देखा हुआ है लोकस वाले सेक्शन में कि किस तरीके से इक्वेशन निकालते हैं। तो एक बार हम ये देख लेते हैं कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि a relation between x and y which is satisfied by coordinates of every point lying on the line is called equation of a straight line. याद करिए ये जो डेफिनेशन है, ये सिमिलर डेफिनेशन हमने इक्वेशन ऑफ लोकस में भी बात करी थी। इक्वेशन ऑफ लोकस में हम लोग क्या करते थे, हम लोग करते थे कि किसी भी पॉइंट, कोई भी पॉइंट जो उस लोकस पे लाई करता है उसके एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स के बीच का एक रिलेशन निकालते थे, और वो ऐसा रिलेशन होना चाहिए जो उस लोकस पे लाई करने वाला हर पॉइंट सेटिस्फाई करे। ठीक है, और उस लोकस के अलावा कोई दूसरा ऐसा पॉइंट ना हो जो उस रिलेशन को सेटिस्फाई करे। उस रिलेशन में हमें यह ध्यान में रखना है कि we need to find a relation between x and y. उस रिलेशन में हमारे पास कोई वेरिएबल नहीं होना चाहिए, कोई पैरामीटर नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो सेम वही कंडीशन यहाँ पे भी हम लोग यूज करेंगे कि इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन अगर आपको निकालना है तो आपको एक रिलेशन निकालना पड़ेगा उस लाइन पे लाई करने वाले पॉइंट के एक्स और वाई कोऑर्डिनेट के बीच में। ठीक है, अच्छा यहाँ पे एक बात याद रखिए कि every one degree equation in variable x and y always represents a straight line. ठीक है, अगर आपके पास कोई भी वन डिग्री का इक्वेशन है in x and y, तो ये हमेशा एक स्ट्रेट लाइन रिप्रेजेंट करेगा। बस आपको ख्याल ये रखना है कि ए और बी दोनों साइमल्टेनियसली ज़ीरो नहीं होने चाहिए। यानी अगर मैंने एक इक्वेशन लिख दिया two x plus three y plus seven is equal to zero, तो क्या ये एक इक्वेशन स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करेगा? बिल्कुल, क्योंकि one degree equation in x and y है। अगर हमने इक्वेशन लिखा seven x plus five is equal to zero, तो ये इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन होगा, बिल्कुल होगा, क्योंकि यहाँ पे this is a linear equation in x और वाई का कोएफिशिएंट हमारे पास जीरो आ गया है। अगर हमने लिखा eight x eight y minus three is equal to zero, क्या ये इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन होगा? बिल्कुल होगा। तो आप कोई भी linear equation in x and y लिख लीजिए तो वो हमेशा क्या रिप्रेजेंट करेगा, एक स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करेगा। आपको बस ध्यान में ये रखना है कि उसमें, उस इक्वेशन में आपके पास x और y के कोएफिशिएंट साइमल्टेनियसली जीरो नहीं होने चाहिए, ठीक है। कुछ important points. Equation of a line parallel to x axis at a distance a is y is equal to a और y is equal to minus a। जैसे मान लीजिए हमने अपना एक्सिस बना लिया, x axis y axis। अभी हमसे क्या बोला जा रहा है कि x axis के parallel at a distance a अगर कोई लाइन आपको ड्रॉ करना हो, जैसे मान लीजिए ये लाइन हो गया, ठीक है, या फिर x axis से अगर a units a unit distance पे रखना है तो ये लाइन भी ले सकते हैं हम, ठीक है। तो ये इक्वेशन हो जाएगा आपका y is equal to a, ये हमने पहले भी देखा है, और ये इक्वेशन हो जाएगा आपका y is equal to minus a, ठीक है। इक्वेशन ऑफ एक्स एक्सिस की अगर हम बात करें तो एक्स एक्सिस का इक्वेशन हो जाता है हमारा y is equal to zero, ठीक है। फिर बात करते हैं equation of a line parallel to y axis at a distance b। तो जैसे डिस्टेंस b अगर हम y axis से ले रहे हैं तो या तो लाइन इस तरीके से ले सकते हैं या फिर लाइन इस तरीके से ले सकते हैं, ठीक है। तो अगर हमने ये इक्वेशन देखा, ये लाइन लिया, तो इसका इक्वेशन हो जाएगा x is equal to b, और अगर ये लाइन लिया हमने तो इसका इक्वेशन हो जाएगा x is equal to minus b। और अगर खुद y axis का इक्वेशन की बात करें तो y axis का इक्वेशन हो जाता है x is equal to zero, यानी इसका इक्वेशन हो जाएगा x is equal to zero और यहाँ पे हमारे x axis का इक्वेशन हो जाएगा y is equal to zero, ठीक है। ऑल राइट, फिर यहाँ पे एक बात करते हैं कि any line parallel to a x plus b y plus c is equal to zero is a x plus b y is equal to lambda, और perpendicular to a x plus b y plus c is equal to zero is b x minus a y is equal to lambda. इस बात को हम लोग आगे फिर से डिस्कस करेंगे और वहाँ पे मैंने, मैं आपको ये पॉइंट एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है।
एक इंपॉर्टेंट बात कि every equation, every first degree equation in x and y represents a straight line. हमने ये बात करी कि कोई भी equation in x and y अगर फर्स्ट डिग्री का है तो वो हमेशा क्या रिप्रेजेंट करेगा, equation of straight line represent करेगा। And the converse is also true, तो इसका कन्वर्स भी हमेशा ट्रू है। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर स्ट्रेट लाइन है तो उसका इक्वेशन हमेशा क्या होगा, first degree equation in x and y ही होगा, ठीक है।